अगर रिज़्क की तंगी हो, फ़ज्र की नमाज के बाद सूरज निकलने से पहले सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम, इस तस्बीह को पक्की कर लो। ये रोज़ाना एक तस्बीह पढ़नी है। इंशाअल्लाह आपके घर में कभी रिज़्क की तंगी नहीं होगी। जिसके दिल में दर्द हो, दिल घबराता हो या दिल कमज़ोर हो, वो शख्स हर नमाज के बाद अपना सीधा हाथ दिल पर रखकर सात मरतबा ये दुआ पढ़े, या अल्लाहू कव्वीनी व कल्बी, या अल्लाहू कव्वीनी व कल्बी। जिसके चेहरे पर दाने, दाग, धब्बे, कील मुहासे होते हों, वो रोज़ाना सात मरतबा इस दुआ को पढ़कर अपने हाथों पर दम करे और हाथों को पूरे चेहरे पर फेर ले। इंशाअल्लाह चेहरे पर नूर आएगा और कील मुहासे सब खत्म हो जाएंगे। अगर किसी शख्स की आंखों में तकलीफ़ हो रही हो, वो इक्कीस दिन तक सौ मरतबा या बसीरू या बसीरू पढ़कर अपने हाथों पर दम करके आंखों पर लगाए और सुबह शाम आब ज़मज़म की तीन तीन बूंद आंखों में डाले। अगर किसी शख्स को खांसी हो रही हो, वो शख्स इस दुआ को इकतालीस बार पढ़कर आब ज़मज़म के पानी पर दम करे और उस पानी को पी ले। इंशाअल्लाह जल्द से जल्द खांसी से शिफा मिलेगी। बस एक छोटी सी दुआ और फ़ायदा ही फ़ायदा। बस एक ही बार पढ़नी है और एक लाख कुरान पाक पूरे करने का सवाब मिलेगा। इस वीडियो को सदका जारिया समझकर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो शख्स अल्लाह ताला का दीदार करना चाहता है वो इस दुआ को कसरत से पढ़े। इंशाअल्लाह इस दुआ के पढ़ने वाले को अल्लाह ताला का दीदार ज़रूर होगा। ये दिल की हर ख्वाहिश, हर मुराद पूरी करने का एक नायाब नुस्खा है। जो शख्स इस दुआ को रोज़ाना इक्कीस मरतबा पढ़ेगा, उसके दिल की हर ख्वाहिश, हर मुराद पूरी होंगी इंशाअल्लाह। सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन। इस दुआ को एक कागज़ पर लिखकर घर की चौखट पर टांग दें। इंशाअल्लाह कुछ ही दिन में आपके घर की सारी मुश्किलें, सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। अक्सर नमाज़ों के बाद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दुआ पढ़ते थे, अल्लाहुम्मा हासिबनी हिसाबन यसीरा। इसका तर्जुमा है, ऐ अल्लाह मेरा हिसाब आसान फरमा दीजिए। जो शख्स अपने मकान के चारों तरफ दस मरतबा या रज़्ज़ाकू पढ़कर फूंकेगा तो अल्लाह ताला उसके लिए रिज़्क के दरवाज़े हमेशा के लिए खोल देगा।